हेलो फ्रेंड्स, मैं इंजीनियर Veerendra विश्वकर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house engineering में एक और नए video लेक्चर साथ। आज के video में हम बात करेंगे स्लैब बनाते समय हमें कौन-कौन सी ऐसी विशेष चीज़ है जिनका विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। हम आठ पॉइंट्स पर बात करेंगे, वो आठों पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स हैं, जिनमें अगर आप गलतियां कर देते हैं तो बाद में हो सकता है हमें दिक्कत भी आए। जैसे कि अगर आप अपना घर या मकान बना रहे हैं तो अक्सर हम ये चीज़ नोटिस करते हैं कि अगर आप घर बनवा रहे हैं या मकान बनवा रहे हैं, आपकी टाइल्स ख़राब हो जाए, आपको उसको चेंज करवा सकते हैं आप, अगर आपकी टाइल्स ख़राब लग जाती है। अगर मान लीजिए आपका प्लास्टर बेकार होता है तो भी सुधार सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि कॉलम आपका अगर कमज़ोर हो जाता है तो वो ठीक नहीं हो सकता, कॉलम आप शिफ्ट नहीं कर सकते, आप कमरे चेंज कर सकते हैं। वैसे ही स्लैब, पूरा घर अगर आपका बहुत अच्छा बना हुआ है, आप इंटीरियर भी लाखों रुपए का करवाते हैं, लेकिन अगर जो छत है वो ख़राब है या फिर स्लैब में सीपेज आ जाता है, पानी टपकता है, तो आपका पूरा ही घर ख़राब है। तो इसके लिए कुछ आठ बातें जो है मैं बताने वाला हूँ, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन आपको आठ बातें जो है अगर आप इतना भी ध्यान रखते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको इसमें हेल्प मिलेगी और अपना घर आप सही से बना सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट हम देखेंगे, जो सीमेंट है, सीमेंट आपका फ्रेश होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। देखिए कोई भी आपका, आप मानकर चलिए ब्रांड कुछ भी हो, यानी कि हमारे जो सीमेंट के नेम्स हैं वो कुछ भी हो सकते हैं, किसी भी कंपनी का आप सीमेंट ले, लेकिन एक चीज़ विशेष ध्यान रखें। बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक कन्फ्यूज़न आता है कि सर हम इस कंपनी का सीमेंट लें या फिर सर हम इस कंपनी का सीमेंट लें, कौन सी कंपनी का यूज़ करें। देखिए सबसे पहले, और मैं सीमेंट की पूरी प्लेलिस्ट में बता चुका हूं कि सभी सीमेंट कंपनी अच्छी होती है। कुछ अगर पीपीसी की बात करें तो फ्लाई ऐश कम ज़्यादा करते हैं, कुछ उनके ऐसे जो कंपोनेंट्स होते हैं जो यूज़ करते हैं उनको कम ज़्यादा करते हैं, जिससे स्ट्रेंथ थोड़ी बहुत कम ज़्यादा होती है, कुछ फाइननेस कम ज़्यादा होती है। बाकी सभी सीमेंट कंपनी जो है आपके लैब से और टेस्ट होकर ही आती है। उनमें भी कुछ अच्छे ब्रांड है जिनका आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें पीपीसी, ओपीसी आपकी सभी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करती, लेकिन जो भी आप सीमेंट ले रहे हैं एक चीज़ विशेष तौर पर ध्यान रखें कि उसका टेस्ट सर्टिफिकेट अवश्य देखें। मैं बार-बार यही चीज़ कहता हूँ, टेस्ट सर्टिफिकेट में आपको पता चल जाएगा कि इसका सेटिंग टाइम क्या है, final setting time, initial setting time, और भी इसके कि बाकी जो कंपोनेंट्स हैं उनमें क्या चीज़ों चीज़ों के रिजल्ट क्या मिलेंगे, वो सारी चीज़ें आपको उसमें समझ में आ जाएगी। नहीं आती तो आप अपने इंजीनियर से चेक करवा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी को टेस्ट सर्टिफिकेट पढ़ते आना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप उस सीमेंट कंपनी से, उस डीलर से अगर सर्टिफिकेट ले लेते हैं तो आप अपने इंजीनियर को दिखा सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, और वो पढ़कर आपको बता सकते हैं कि सीमेंट अच्छी है या नहीं। फिर प्लांट पर भी डिपेंड करेगा। तो ये चीज़ें होती हैं। सेकंड बात आती है लोहा यानी सरिया आप खरीद रहे हैं तो आप याद रखें टीएमटी हो और अच्छी क्वालिटी अच्छे ब्रांड का हो। बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनमें कार्बन वगैरह की मात्रा ज़्यादा मिलती है, कुछ घटिया टाइप से भी क्वालिटी के मिलते हैं, हालांकि ये भी टेस्ट होकर ही आते हैं। लेकिन यहाँ पर फिर भी आपको कुछ चीज़ें ये है जो अगर आप ध्यान नहीं रखते हैं, जैसे अच्छे ब्रांड का लेते हैं आप, तो आपको समस्या नहीं आएगी। साथ ही साथ आप दूसरी ये चीज़ भी होगी कि इसका भी आपको सर्टिफिकेट देखना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। इसमें भी सर्टिफिकेट आता है, आप उसे चेक करें, इंजीनियर को दिखाएं, या फिर आप किसी ऐसे व्यक्ति से सलाह लें इसके बारे में जिससे आपको बाद में समझने में आसानी हो। थर्ड, अगर आप जब भी बना रहे हैं तो मटेरियल, एक चीज़ आती है हमारे पास मटेरियल, तो मटेरियल की आप टेस्टिंग जो है ज़रूर करवा लें अपने इंजीनियर से। जैसे कि आपका एग्रीगेट आपको कौन सा लेना है, टेन एम एम कितना, ट्वेंटी एम एम, अगर आप क्रश स्टोन मिला रहे हैं उसमें तो कितना परसेंट आपको मिलाना है। साथ ही साथ सीमेंट आप ऑलरेडी देख चुके हैं, लोहा यानी रेनफोर्समेंट देख चुके हैं, सरिया। फिर उसके बाद यहाँ पर आप सैंड देख सकते हैं किस तरह से हमें कौन-कौन सी चीज़ों का यहाँ पर यूज़ करना है, ये चीज़ आप इसमें देख सकते हैं। फिर आता है मटेरियल मिक्स। मटेरियल मिक्स पर भी हमें विशेष तौर पर ध्यान रख लेना चाहिए। अगर आपका जो मटेरियल है अच्छे तरीके से आप मिक्स करते हैं तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। बहुत सारी जगह इसको मिलाने के तरीके पर भी डिपेंड करता है, हैंड मिक्स, नॉमिनल मिक्स। तो आप ये चीज़ सोच लें कि आप कौन सा मिक्स करेंगे। अगर मान लीजिए आप इसमें देखिए, मैंने आपको बताया था कि मिक्स आप किस तरीके से कर सकते हैं, तो आपको मिक्सिंग के हैंड मिक्स से अच्छा है आप मशीन मिक्स करें, या फिर बहुत सारी जगह आरएमसी का भी यूज़ करते हैं। ये आप पर है कि आप आरएमसी से ले रहे हैं, आरएमसी से आपको क्या रेट पड़ेगा, आप कौन से ग्रेड का कंक्रीट कहते हैं, ये सारी चीज़ें आप आरएमसी से निर्धारित कर सकते हैं। इसके बाद कोशिश करें कि आप अगर आपकी जो सामान्यतः हम घर बनाते हैं उसमें आप एम ट्वेंटी ग्रेड का यूज़ करें, यानी एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी का मतलब है एक डेढ़ तीन, जो कि मैं बहुत सारे वीडियो में बता चुका हूँ। एक भाग सीमेंट, फिर सैंड और फिर आपका रहेगा एग्रीगेट। अब ये मिलाएंगे कैसे, एक क्वेश्चन यहाँ पर ये भी आता है। तो बिल्कुल भी इस चीज़ से आप निश्चिंत रहे। आप एक भाग अगर मान लीजिए सीमेंट, डेढ़ भाग अगर आप सैंड, फिर एग्रीगेट मिला रहे हैं यानी रेती और कपची या फिर रेती और गिट्टी, तो किसी भी चीज़ में मिलाएं। आप तकाड़ी ले सकते हैं, गमेला ले सकते हैं, फर्मा ले सकते हैं, लेकिन सभी को आप एक ही अनुपात में रखें, कम ज़्यादा अनुपात ना करें। अब हम बात करेंगे यहाँ पर सिक्स नंबर के पॉइंट के बारे में कि वाटर प्रूफिंग का उपयोग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप वाटर प्रूफिंग का उपयोग करें। वाटर प्रूफिंग का उपयोग करने से हमें बाद में इन फ्यूचर सीपेज वगैरह की अगर कहीं गलतियां भी कर देते हैं हम तो प्रॉब्लम नहीं आती। ये हमारा था सिक्स पॉइंट। हम सेवन नंबर पर बात करेंगे सेंटरिंग के बीच में गैप आपका नहीं होना चाहिए। सेंटरिंग के बीच में अगर आपका गैप होता है तो वहाँ से स्लरी निकलकर बाद में दिक्कतें आती है, जैसे कि आपका सीमेंट का पानी स्लरी जिसे हम कहते हैं वो निकल गया तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपका फिर आपका सैंड बचेगा यानी रेत और आपकी गिट्टी और फिर मटेरियल्स वगैरह ये बचेंगे। तो मेन जो चीज़ें हैं सीमेंट जो कि पकड़ बाइंडिंग मटेरियल है, पकड़ बनाकर रखती, वो निकल गया तो बाद में फिर आपको यहाँ पर भी दिक्कत आ सकती है। नेक्स्ट और एट्थ नंबर का पॉइंट है हमारा आठवें नंबर पर कि कवर ब्लॉक और मास्किंग टेप, इनका यूज़ करना चाहिए। कवर ब्लॉक क्या होता है, आपने देखे होंगे नीचे जो हम कवर देते हैं वो आपका 15 एम एम, 20 एम एम, 40 एम एम, मैंने इस पर एक स्पेशल video बनाया था। तो इस टाइप से आप कवर ब्लॉक्स का यूज़ करें। और मास्किंग टेप जो हम स्लैब में लगाते हैं तो वो मास्किंग टेप यानी कि जो सेंटरिंग है उनके बीच में हम टेप चिपका देते हैं जिससे स्लरी नीचे ना जाए, नीचे ना गिरे, इसका भी आप यूज़ करें। अगर आप इन आठ बातों का ध्यान रखते हैं तो किसी भी इंजीनियर को, आर्किटेक्ट को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं जाएगी कि वो कहीं भी साइट पर जाकर फेल हो या फिर गड़बड़ी करें। आप खुद भी अपना मकान बना रहे हैं तो कभी भी आपसे यहाँ पर गड़बड़ी नहीं होगी। फ्रेंड्स, ये कुछ चीज़ें हैं जिनमें हम अक्सर गलतियां कर देते हैं, हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि अब हम क्या करें। इसमें आपको और भी चीज़ें जैसे कॉन्ट्रैक्टर है, आप कारपेंटर को नीचे रखें, ये एक्स्ट्रा चीज़ें मैं कुछ बता दे रहा हूँ आपको कि आप अगर मान लीजिए लोड आया मटेरियल्स का और नीचे अगर आपका मान लीजिए थोड़ा सा भी मटेरियल के लोड आने से जो आप सेंटरिंग किए हैं, शटरिंग वगैरह, वो अगर इधर उधर हो जाता है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और आती है कि आप जो अगर यूज़ करते हैं फर्मे का या फिर आप सपोर्ट देते हैं तो वो सपोर्ट में आपको एक चीज़ और करना है, बीच में ब्रिक वर्क का भी हम ब्रिक्स नीचे रख देते हैं, ईंट वगैरह जमा देते हैं स्टेजिंग के लिए, इसका भी आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हम ये छोटी-छोटी सी गलतियां हैं जो अक्सर कर देते हैं और बाद में फिर हमें इन चीज़ों के बारे में प्रॉब्लम्स भी आ जाती है। फ्रेंड्स, I hope video आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आता तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.